Hey guys, good morning. Welcome back to my new vlog. Hope you all are doing great. So आज है मंडे और टाइम हो रहा है एट टेन मॉर्निंग तो मैंने सोचा कि पहले आप लोगों के साथ vlog बना लिया जाए क्योंकि मुझे स्कूल भी जाना है नाइन थर्टी पे आज मुझे स्कूल जाना है। बट मैं इतनी जल्दी रेडी हो गई हूँ आप लोगों के लिए। मैंने सोचा vlog बना लेते हैं एडिटिंग कर लेते हैं और फिर स्कूल जाया जाए। तो guys today I am talking about how I came to Poland मैं Poland कैसे आई थी, मेरी Poland की जर्नी कैसे रही, मेरी एजुकेशन क्या है, बहुत से लोग ये सवाल कर रहे हैं कि आपने क्या किया हुआ है। तो आज मैं बताती हूँ मैंने क्या किया हुआ है। गाइस मैं आई थी यहाँ पे वर्क वीजा पे और स्कूल का मुझे वीजा लगा था डायरेक्टली मुझे जो जॉब मिली थी स्कूल की, उसके बाद मैंने अपना प्रोसेस कराया और डायरेक्टली मैं Poland आ गई। Poland में आने से पहले मैं इंडिया में भी कई जगह जॉब करती थी। मैंने बीएससी किया हुआ है जूलॉजी ऑनर्स से, दिल्ली यूनिवर्सिटी से। उसके बाद मैंने मास्टर्स किया है जेनेटिक्स से और मेरी सारी रेगुलर डिग्री है। उसके बाद मैंने कई जगह जॉब की, मैंने रेनबेक्सी जॉब की थी, मैंने एसआरएल की थी, मैंने ओके ईडीयू प्राइवेट लिमिटेड में जॉब किया था। और दो तीन जगह जॉब करने के बाद आई रियलाइज्ड कि पैसा कमाना है यार, इस तीस चालीस हजार में क्या होगा। तो मैंने क्या किया, मैंने अपना एक स्कूल खोल लिया था बचपन। और बचपन आप सब भी जानते होंगे, बचपन एक काफी बड़ी स्कूल्स की चेन है जो फ्रेंचाइजी प्रोवाइड करती है। तो मैंने with the help of my mum मैंने <clears throat> स्कूल खोला। मेरी मम्मा ने मुझे बहुत गाइड किया और बताया कि कैसे कर सकते हैं सारी चीजें। मैंने उससे काफी ज्यादा अच्छा पैसा भी अर्न किया। फिर उसके बाद मुझे <laughs> मैं एक्चुअली मुझे ऐसा लगता है कि मैं एक जगह रुकती नहीं हूँ। फिर उसके बाद मैंने मेरे अंदर भूत चढ़ गया पता नहीं कहाँ से कि मुझे गवर्नमेंट जॉब करनी है, और मैंने फिर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी स्टार्ट कर दी और मेरे को स्कूल नहीं करना था। मुझे हर किसी ने बोला, मेरी फैमिली मेंबर्स ने कि ऐसा मत डिसीजन ले, काफी अच्छा पैसा अर्न कर रही है, अच्छे से सेटल है, सारा बिजनेस है। बट मैंने किसी की नहीं सुनी और मैंने स्कूल बंद कर दिया, मतलब सेल कर दिया। और उसके बाद मैंने जॉब्स के लिए अप्लाई किया, गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी की। बट होता है ना, अगर आपको एक बार पैसे कमाने की लत लग जाए तो फिर आप पैसा नहीं कमाते तो आपको वो भी है, ह्यूमन कहीं से भी सेटिस्फाइंग नहीं होता है। तो ये करने के बाद मैंने छह महीने के करीब पढ़ाई की होगी, लाइब्रेरी ज्वाइन की, बहुत सारी बुक्स खरीदी, सब कुछ किया, और मेरा मैथ्स <laughs> डबल ज़ीरो मेरा मैथ्स बहुत बेकार है गाइस तो मैथ्स की वजह से मेरे से नहीं हो पा रहा था, मैंने बहुत सारे एग्ज़ाम दिए और नहीं हुआ। तो फिर मुझे फिर से लगा कि मैं तैयारी भी करती रहती हूँ और मेरे को जॉब भी ढूंढ लेना चाहिए, क्योंकि पैसे चाहिए होते हैं हम लोगों को। एक मुझे लगता है कि आपको फैमिली पैसे दे रही है, सब कुछ कर रही है बट स्टिल जब आप एक बार पैसा कमाने लग जाते हैं तो आपको अंदर से होने लग जाता है कि हम अर्न क्यों नहीं कर रहे हैं। तो मैंने साइड बाय साइड अर्न करना शुरू किया और मैंने फिर से एक स्कूल में अप्लाई किया जहाँ मैं प्रिंसिपल थी, क्योंकि मैं पोस्ट पे तो छोटी पे बैठी ही नहीं हूँ। मैंने पहले अपना स्कूल खोला तो वहाँ पे भी प्रिंसिपल, फिर वहाँ पे भी मैं प्रिंसिपल पोस्ट के अप्लाई किया और मैं वहाँ पे स्कूल में अपॉइंट हो गई। और काफ़ी अच्छा स्टाफ था मेरे पास। मेरा उन लोगों से अभी भी कांटेक्ट है, दो तीन लोगों से, जैसे साक्षी है, अभिलाषा है, शायद वो वीडियो देखें तो उन लोगों को मेरा हाय। <laughs> अच्छा तो वो करने के बाद फिर शादी होने लगी और इसी बीच में मैंने आ, सोचा कि मैं बीएड करती हूँ। बीएड इजी ऑप्शन है, मैथ्स नहीं है, और सीटेट वगैरह क्वालिफाई करती हूँ और अपने ही फ़ील्ड में अप्लाई करती हूँ, शायद मैं एग्ज़ाम क्लियर कर जाऊँ। तो फिर मैंने बीच में बीएड भी किया जॉब करते करते, और उसी बीच में फ़र्स्ट ईयर के बाद ही मैंने सीटेट क्रैक कर दिया। सीटेट बहुत ईजी था, मैंने दोनों पेपर क्रैक करे। सीटेट के बाद फिर जैसे जैसे सेकेंड प्रोसेस होने लगा, मैंने डीएसएसबी की तैयारी करी, लेकिन शादी का टाइम शुरू हो गया और घर वाले सब बोलने लगे मैरिज। I said okay. तो मेरे लिए आ, लड़के देखने लगे और फिर जब मेरी शादी हुई तो उसके बाद कोविड लग गया था दोस्तों, मतलब शादी के शायद दो वीक्स बाद ही। तो उसके बाद जॉब वगैरह तो सब खत्म ही हो गई थी, कुछ रहा ही नहीं था। कंप्लीटली हम लोग घर पे थे, आप सभी को पता है। उसके बाद मेरे हस्बैंड Poland में ही रहते हैं, तो आ, वो Poland से ही काम कर रहे थे, मैं इंडिया में थी। फिर इसी बीच में ऑब्वियसली स्पाउस वीज़ा मेरे को अप्लाई नहीं करना था, क्योंकि स्पाउस वीज़ा आपको डिपेंडेंट वीज़ा मिलता है। तो जब आप डिपेंडेंट वीज़ा पे यहाँ आते हैं, मेरी ठंडी हो गई है चाय, तो आप जब डिपेंडेंट वीज़ा पे यहाँ आते हैं तो आप यहाँ काम नहीं कर सकते हैं, उसके लिए कुछ क्राइटेरिया है जो आपको फॉलो करना पड़ता है। तो मैंने वर्क वीज़ा अप्लाई किया, जिस फ़ील्ड में मैं काम कर रही थी मेरे पास उसका एक्सपीरियंस था, मैं उसके इंटरव्यू के आंसर दे सकती थी, तो उसी फ़ील्ड में मेरा वीज़ा अप्लाई हुआ, वर्क वीज़ा स्कूल के अंदर। और होपफुली ऊपर वाले की दया से सब कुछ ठीक हो गया और मुझे जॉब मिल गई। तो मैं इंडिया से यहाँ पे वर्क वीज़ा पे आई थी और अभी वही चल रहा है। बस ये छोटी सी मेरी आ, कहानी है, how do I come to Poland and everything. और मैं क्या बताऊँ इसके आगे। <laughs> हाँ यहाँ आने के बाद आप होम सिक वाली फीलिंग आपको होती है, मुझे ऐसा लगता है। मेरे को बहुत ज़्यादा हुई थी, मैं बहुत बड़ी फैमिली से आई थी तो मुझे वो फीलिंग बड़ी हुई थी यहाँ पे, लेकिन कोई बात नहीं, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। यहाँ पे अच्छी सैलरी है अच्छा एनवायरनमेंट है, सारी चीज़ें अच्छी हैं, बट मुझे लगता है फैमिली को छोड़ के आना और सारी चीज़ें एकदम से चेंज हो जाना तो चीज़ें थोड़ी सी खराब हो जाती हैं, बट टाइम आपको सब चीज़ें ठीक कर देता है। तो अब मैं बहुत मज़े से जॉब कर रही हूँ और मेरे हस्बैंड बहुत अच्छे हैं, मेरा बेबी है तो अब वो थोड़ी सी बड़ी हो गई है तो मुझे एंटरटेन करती रहती है। और जॉब के भी वहाँ पे क्योंकि एक नया कल्चर मिल जाता है ना आपको, तो आप थोड़ा सा आ, आ, लगता है कि हमारी फैमिली, हमारी लैंग्वेज, हमारा कल्चर, हमारे फंक्शंस, हमारे फेस्टिवल, वो सब क्यों नहीं है। बट धीरे धीरे टाइम सब एडजस्ट कर देता है और मुझे अब यहाँ मज़ा आने लगा है। मैं यहाँ पे यहाँ की सारी चीज़ें इंजॉय करती हूँ, कल्चर शेयर करती हूँ इन लोगों के साथ, फूड शेयर करती हूँ, काफ़ी सारी नॉलेज गेन करी मैंने इन लोगों के साथ। तो ये थी मेरी कहानी, मैं यहाँ कैसे आई और मैंने क्या क्या किया हुआ है। बाकी अगर आपका कोई क्वेश्चन है या आप लोग यहाँ पे कैसे आ सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो इसके बारे में बनाऊंगी। नेक्स्ट तो नहीं, जब भी बनाऊंगी जल्दी बनाऊंगी। और एक वीडियो मैं एजुकेशन के ऊपर भी बनाऊंगी कि आप अपने बच्चे को कैसे पढ़ा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे स्कूल में काम करने के बाद I really realised कि हम लोग अपने बच्चों को कितना प्रेशर करते हैं और उसका जो दिमाग होता है उसको बंद ही कर देते हैं बिल्कुल। तो ये सब चीजें नहीं करनी है। एक वीडियो मैं जल्दी इस बारे में लाने वाली हूँ। बाकी खत्म करते हैं इस vlog को, मैंने बहुत सारी बातें कर ली आप लोगों से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए do like, comment, share and subscribe my channel guys. Bye bye, take care of yourself.